नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपका अपने यूट्यूब चैनल GURUVAR G.K में। जी हां दोस्तों, तो मैं हूं अंकित और आप लोगों के लिए लेकर आया हूं आज एक नई वैकेंसी की जानकारी। जी हां दोस्तों, ये है Indo Tibetan border police force यानी कि आईटीबीपी के हेड कांस्टेबल वो भी मिनिस्ट्रियल के पोस्टों के बारे में जानकारी। जी हाँ दोस्तों, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इसका पोस्ट निकाला गया है, नई वैकेंसी निकाली गई है, तो उसी के संदर्भ में आज हम बात करने वाले हैं। जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि recruitment to the post of head constable combatant ministerial या फिर डायरेक्ट एंट्री का भी इसमें कुछ पोस्ट है, उसके बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे। यदि हम इसके पे मैट्रिक्स की बात करें तो 25,500 से लेकर 81,100 रुपये तक इसका सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से इसकी सैलरी आप लोग को मिलेगी। चलिए अब बात कर लेते हैं कितनी संख्या है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं हेड कांस्टेबल यानी कि कॉम्बटेंट मिनिस्ट्रियल के पोस्टों की जो डायरेक्ट एंट्री होने वाली है, यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जो आईटीबीपी में कार्य नहीं कर रहे हैं, वह पहली बार आईटीबीपी में एक सर्विस मैन के रूप में जा रहे हैं, तो ये उनके लिए पदों की संख्या यहाँ पे बताई गई है, जिसमें कि हेड कांस्टेबल डायरेक्ट एंट्री के द्वारा जो मेल के पदों की संख्या है वह 135 है। वहीं हम बात करें फीमेल के पदों की संख्या तो वह 23 है। यदि हम मेल के कैंडिडेट्स की बात करें अनरिजर्व की, तो उसमें देखिए 55 सीटें हैं, एससी की 22, एसटी की 20, ओबीसी की 24, ईडब्ल्यूएस की 14, कुल मिलाकर 135 पोस्ट यहाँ पे निकाली गई हैं। यदि हम फीमेल को अलग अलग वर्गों में विभाजित कर दें तो यहाँ पे अनरिजर्व के 10 सीट हैं, एससी के 4, एसटी के 3, ओबीसी के 4, ईडब्ल्यूएस के 2 और टोटल पदों की संख्या महिलाओं के लिए है 23। यानी कि कुल पदों की संख्या यदि बात करें तो कुल मिलाकर एक सौ अंठावन पद आप लोगों के लिए निकाले गए हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं हेड कांस्टेबल कॉम्बटेंट मिनिस्ट्रियल, यानी कि ऐसे पदों की बात कर लेते हैं जो सर्विस कर रहे हैं, यानी कि आईटीबीपी में अभी कार्यरत हैं, अभी सेवारत हैं, तो उनके लिए भी कुछ पदें निकाली गई हैं। उनके पदों की संख्या जो है वह 90 है, जिसमें कि अनरिजर्व 74 है, एससी 8 और एसटी 8 है, यानी कि टोटल मिलाकर 90 पद निकाले गए हैं। असल में यह वह पदें हैं 90 पद, यानी कि ऐसे अभ्यर्थी या फिर ऐसे सर्विसमैन जो पहले से ही आईटीबीपी में कार्य कर रहे हैं, तो उनके लिए यह खास तरह की वैकेंसी निकाली गई है, जिसको हम सामान्य रूप से कहते हैं कि विभागीय परीक्षा के द्वारा इनका चयन as a head constable ministerial में लिया जाना होगा। चलिए बात कर लेते हैं कि इसके फ़ी यानी कि एप्लीकेशन फ़ी की, तो एप्लीकेशन फ़ी जो इसमें है वह 100 रुपये लगेगा। और किसको किसको छोड़ के तो हम बात कर लें, फीमेल कैंडिडेट्स हो गए, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हो गए, या फिर शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स को छोड़कर बाकी सभी लोगों को 100 रुपये अदा करने होंगे इसके एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में।
और यहाँ पे देखिए ऊपर दिया हुआ है कि the vacancies are tentative and may increase और डिक्रीज विदाउट एनी नोटिस, यानी कि ये जो पदों की संख्या है ये बढ़ाई भी जा सकती है और घटाई भी जा सकती है। यदि बढ़ाई जाती है तो ये आप लोग के लिए फ़ायदे वाली बात होगी। यदि आपने इस फॉर्म को भरा है तो इसमें अधिक मौके आप लोगों को मिलेंगे। यदि घटा दिए जाते हैं तो कोई बात नहीं, तो फिर फिर थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ जाएगा, लेकिन आप लोग इस फॉर्म को अवश्य भरिएगा। चलिए बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हेड कांस्टेबल जो कि डायरेक्ट एंट्री होगी, तो उनकी जो एज लिमिट होगी वह 18 से 25 साल होगी, यानी कि नॉर्मल जो एज लिमिट होती है। इसमें देखिए कुछ छूट भी मिलते हैं, जैसे S C, S T, O B C, इनके जो छूट मिलते हैं वो उस प्रकार की छूट मिलेगी। लेकिन यदि सामान्य अभ्यर्थी की बात करें तो उनकी जो उम्र होनी चाहिए वो 18 से 25 के बीच होनी चाहिए, यानी कि उनके जो उम्र की गणना होगी वह एक एक दो हज़ार बाईस से की जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि उनका जो जन्म है वह दो एक उन्नीस सौ संतानवे से लेकर एक एक दो हज़ार बाईस के बीच में होगा। यानी कि यदि इसके बीच में यदि आपका जन्म है तो आप इस फॉर्म को बड़े ही आसानी से भर सकते हैं। यानी कि ऐसे सर्विसमैन जो ITBP में कार्य कर रहे हैं तो उनके लिए क्या है, तो उनकी जो उम्र होनी चाहिए वह 35 साल तक होनी चाहिए। यानी कि 35 साल से यदि ज़्यादा उम्र के हो गए हैं तो इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। लेकिन यदि वो 35 साल के नीचे हैं तो इस फॉर्म को बड़े आराम से भर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हो गया आईटीबीपी सर्विंग पर्सनल का मतलब हो गया, जैसे कि कांस्टेबल जीडी हो गया, हेड कांस्टेबल जीडी हो गया, कांस्टेबल ट्रेड्समैन हो गया। तो इस तरह की जो पोस्टें होती हैं यदि उसमें कार्यरत हैं, यानी कि आईटीबीपी में वह कार्य कर रहे हैं लगभग पाँच साल से, तो वह इस फॉर्म को बड़े आसानी से भर सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि उनकी जो उम्र है वह पैंतीस साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। चलिए अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन बहुत खास नहीं मांगा गया है। यदि आप इंटरमीडिएट पास हैं, यदि आपने सीनियर सेकेंडरी का सर्टिफिकेट हासिल कर लिया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, किसी भी बोर्ड से हो, चाहे वह सीबीएसई हो, आईसीएसई, यूपी बोर्ड या फिर किसी भी प्रदेश का अपना जो बोर्ड होता है। यदि वहाँ से आपने इंटरमीडिएट का एग्जामिनेशन पास कर लिया है तो आप इस फॉर्म को बड़े ही आसानी से भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए स्किल टेस्ट की बात की गई है। इसमें देखिए स्किल टेस्ट इसका इंपॉर्टेंट होता है। सामान्य रूप से देखा जाए तो जो रिटन टेस्ट होता है तो रिटन टेस्ट तो आज हर किसी वैकेंसी में रिटन टेस्ट तो होता ही है, लेकिन इसका जो मेन है वह टाइपिंग टेस्ट आपका होना चाहिए, क्योंकि यह थोड़ा सा ऑफिशियल वर्क है, इसमें पूर्ण रूप से मिनिस्ट्रियल है, ऑफिस में बैठकर आप लोग को काम करना होगा, तो इसलिए इसमें टाइपिंग टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यदि इस टाइपिंग टेस्ट की बात करें तो 35 शब्द प्रति मिनट आप लोगों का इंग्लिश में होना चाहिए या फिर 30 शब्द प्रति मिनट आप लोग का हिंदी में होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आप लोग गौर करिएगा, मैंने कहा है या फिर, यानी कि जो टाइपिंग टेस्ट होगी आप लोगों की, यदि आप इंग्लिश में देना चाहते हैं तो आपकी टाइपिंग स्पीड 35 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए, और यदि आप हिंदी में देना चाहते हैं तो वह 30 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आ, हो सकता है कि अभी आपकी टाइपिंग स्पीड उतनी अधिक नहीं हो, या फिर हो सकता है कि आपने अभी कीबोर्ड छुआ भी ना हो। तो मैं आपसे बता दूं कि यह जो टाइपिंग यानी कि स्किल टेस्ट होता है वो बहुत अंत में होता है। सबसे पहले तो आप लोग का फिजिकल लिया जाएगा, आप लोगों का शरीर का मापन किया जाएगा, उसके बाद फिर आप लोगों का रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के बाद कहीं जाकर टाइपिंग टेस्ट होता है। तो आप लोगों के पास बहुत समय अभी पर्याप्त बाकी है। तो यदि आप इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, मुख्य रूप से बोला जाए तो यदि आप ऐसे सर्विसमैन के रूप में कार्य करना चाहते हैं जो कि देश की सेवा भी कर रहा है, लेकिन बहुत अधिक यदि आपका शरीर मजबूत नहीं है और आपकी हाइट बहुत अधिक नहीं है, तो भी आपको मौका मिलेगा देश के लिए सेवा करने के लिए और देश के लिए कुछ करने के लिए। तो यह एक मिनिस्ट्रियल का पोस्ट ऐसा होता है जिसमें आप कम हाइट के लिए नहीं छांटे जाते हैं। यदि आप देश की सेवा करना चाहते हैं तो आप इस जॉब को आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। जैसा कि मैंने आपसे बताया था, यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप लोग का फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट यानी कि पीईटी, सबसे पहले आप लोग का दौड़ होता है, फिर फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जिसमें आपके शरीर का मापन किया जाता है, हाइट हो गया, चेस्ट हो गया आदि का मापन किया जाता है। फिर आप लोग का रिटन टेस्ट होता है। रिटन टेस्ट होने के बाद, रिटन टेस्ट सामान्य रूप से ऑब्जेक्टिकल किस्म के प्रश्न आते हैं जिसे आप लोग को हल करना होता है। फिर स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट होता है, फिर डॉक्यूमेंटेशन होता है, फिर डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, फिर रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, तब आप लोग का जाके इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। तो यह सिलेक्शन प्रोसेस था। इसमें बहुत सारी डिटेल्स नहीं दी गई हैं क्योंकि यह अभी आठ तारीख से फॉर्म भरा जाना प्रारंभ होगा, तो डिटेल्ड नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं किया गया है। यह ऊपरी तौर पे ही नोटिस जारी किया गया है। लेकिन आप लोग को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमारे ऐसे दोस्त भी मौजूद हैं जो इस समय इस पद पे कार्यरत हैं, यानी कि आईटीबीपी में हेड कांस्टेबल के मिनिस्ट्रियल पद पे वह कार्य कर रहे हैं। तो आप लोग को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है इस पोस्ट से संबंधित तो कमेंट में आप हमसे पूछिए और हम उनसे पूछेंगे, यानी कि हम उनका बाकायदे इंटरव्यू लेंगे। हालांकि वह इस समय अपने ड्यूटी पे तैनात हैं तो हम उनके पास तो नहीं जा सकते क्योंकि वह काफ़ी दूर हैं और इतना पर्याप्त हमारे पास समय भी नहीं है। लेकिन हम फ़ोन के माध्यम से उनका इंटरव्यू लेंगे और आपके प्रश्नों को शामिल करेंगे जो आपने प्रश्न हमसे कमेंट्स में पूछे हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं कि फॉर्म कब से कब तक भरा जाना है। तो यहाँ पे देखिए कि ये जो फॉर्म है वह ओपन होगा आठ जून 2022 से, यानी कि अगले महीने से इस फॉर्म को भरा जाना प्रारंभ हो जाएगा और उसका जो लास्ट डेट होगा वह सात सात दो हज़ार बाईस होगा, यानी कि सात जुलाई 2022 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यानी कि कुल मिलाकर एक महीने का समय आपको दिया जाएगा इस फॉर्म को भरने के लिए। तो जी हाँ दोस्तों, आप लोग भूलिएगा नहीं, किसी भी प्रकार का प्रश्न हो तो आप कमेंट के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं, हम उस प्रश्न को अवश्य शामिल करेंगे जब हम उनका इंटरव्यू लेंगे। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और वीडियो अच्छा भी लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जब नई वीडियो लेकर आएँ तो उसकी आप जानकारी आपको हो सके। तो हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।